इस समय की बता रहे हैं 10 का दम में Gyanvapi की ASI survey report सार्वजनिक करने की मांग पर आज वाराणसी जिला कोर्ट में सुनवाई होनी है। तो दो बड़े मामलों पर, दो बड़ी याचिकाओं पर आज सुनवाई होनी है, जिसमें Gyanvapi की ASI survey की जो रिपोर्ट है उसे सार्वजनिक करने की मांग की गई है, यानी कि जनता के सामने रखने की मांग की गई है और इसी मांग को लेकर वाराणसी जिला कोर्ट में आज सुनवाई होनी है। संभावना ये जताई जा रही है कि आज इस पर कोई ऑर्डर भी आ सकता है। सुनवाई दोपहर 2:30 बजे से शुरू होगी। मंदिर और मस्जिद पक्ष की ओर से ASI survey की रिपोर्ट की कॉपी मेल पर मांगी गई है। तो अब Gyanvapi की सर्वे रिपोर्ट पर सुनवाई होनी है। इस रिपोर्ट को सार्वजनिक करने की मांग की गई है हिंदू पक्ष की तरफ से और इसी पर आज एक बड़ा फैसला भी आ सकता है। वाराणसी जिला कोर्ट ने इस मामले पर हिंदू पक्ष की याचिका को खारिज कर दिया था। अब हाईकोर्ट में इस खारिज याचिका को चुनौती दी गई। दरअसल 21 अक्टूबर 2023 को जिला कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट का हवाला देकर कहा था कि वजूखाने को संरक्षित रखने का आदेश सुप्रीम कोर्ट ने दिया है।
कि आज तो भाई हमारा प्रयास हम लोगों का ये होगा कि जो बंद लिफाफे में सारे सर्वे रिपोर्ट दाखिल है इसको खोला जाए, यानी कि डिस्क्लोज़ किया जाए। इस पर हमारा पूरा पक्ष है, हमारी पूरी टीम, सब लोगों का प्रयास ये रहेगा। अब कोर्ट को निर्णय लेना है कि इसको खोला जाए या बंद रखा जाए, लेकिन हम लोगों का प्रयास ये है, हम लोगों की पूरी बहस, हम लोगों की पूरा पक्ष जो है इस पर होगा कि इसको डिस्क्लोज़ किया जाए। और डिस्क्लोज़ करने में कहीं कोई बुराई नहीं है, कहीं इसका कोई रिएक्शन नहीं होना है, चूँकि न्यायालय का मामला है और न्यायालय के हर निर्णय को सहर्ष पूरा देश स्वीकार करता है, आम आदमी स्वीकार करता है, ये हमारा मानना है। इसलिए इस पर कहीं कोई दिक्कत नहीं है और आज बहुत महत्वपूर्ण दिन है।
उपेंद्र मेरे सहयोगी और जानकारी देने के लिए फोन लाइन पर मौजूद हैं वाराणसी से। उपेंद्र, आज दोपहर 2:30 बजे क्या होने वाला है कोर्ट में, क्योंकि सर्वे की जो रिपोर्ट है एएसआई की उसको सार्वजनिक करने की मांग पर आज सुनवाई होने वाली है।
हाँ बिल्कुल, देखिए Gyanvapi परिसर के ASI survey की रिपोर्ट को पक्षकारों को देने की मांग पर आज सुनवाई भी होगी और माना जा रहा है, प्रबल संभावना है कि उस पर फिर आज आदेश भी आ जाएगा, यानी कि आज तय हो जाएगा कि सर्वे रिपोर्ट सार्वजनिक होगी, सर्वे रिपोर्ट की कॉपी दी जाएगी या नहीं दी जाएगी। इसके साथ ही सर्वे रिपोर्ट से जुड़े हुए कई प्रार्थना पत्रों का निस्तारण भी आज जिला जज की अदालत में होगा। बीते 3 जनवरी को एएसआई की ओर से प्रार्थना पत्र देकर 4 सप्ताह तक सर्वे रिपोर्ट सार्वजनिक नहीं करने की मांग की गई थी। इसे अदालत ने स्वीकार कर लिया था। अदालत के आदेश पर Gyanvapi में हुए सर्वे की रिपोर्ट को 4 सप्ताह तक नहीं खोलने व सार्वजनिक नहीं करने की मांग करते हुए भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ASI ने बीते 3 जनवरी को अदालत में प्रार्थना पत्र दिया था। आज उस पर दोनों ही पक्षों की बहस हो गई है।
ठीक है,
एक बार और भी सुनवाई हो सकती है, उसके बाद आज आदेश भी आ सकता है कि सर्वे रिपोर्ट सार्वजनिक होगी या नहीं।
ठीक है, तो आज हम मान सकते हैं कि सर्वे की रिपोर्ट पर कोई बड़ा एक ऑर्डर आ सकता है। आप नजर बनाए रखिएगा। फिलहाल की जानकारी के लिए आपका शुक्रिया। और वहीं आपको बताएं कि ज्ञानवापी से ही जुड़ी एक और बड़ी खबर आपको दे रहे हैं। वजू खाने के सर्वे को लेकर हाई कोर्ट में आज सुनवाई होगी। तो ये दूसरी याचिका पर बड़ी सुनवाई होने जा रही है। वाराणसी जिला कोर्ट ने इस मामले में हिंदू पक्ष की याचिका को खारिज कर दिया था। अब इसी खारिज याचिका को चुनौती दी गई हाई कोर्ट में। दरअसल 21 अक्टूबर 2023 को जिला कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट का हवाला देकर कहा कि वजूखाने को संरक्षित रखने का आदेश सुप्रीम कोर्ट ने दिया। ऐसे में वजूखाने का एएसआई सर्वे आदेश की अवहेलना होगी, जिसके बाद हिंदू पक्षकार राखी सिंह की ओर से हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की गई। हिंदू पक्ष ने इस मामले में हाई कोर्ट में पुनर्विचार करने की अपील की है। तो ज्ञानवापी मामले से ये दूसरी अपडेट आपको दे रहे हैं। इस पर और जानकारी सर्वेश मेरे सहयोगी देंगे, फोन लाइन पर मौजूद है। सर्वेश, एक तरफ तो एएसआई की रिपोर्ट को सार्वजनिक करने की मांग पर आज सुनवाई होनी है, तो वहीं दूसरी तरफ एक और बड़ी सुनवाई कही जाएगी जो कि ज्ञानवापी से जुड़ी है। वजू खाने के सर्वे को लेकर हाईकोर्ट में सुनवाई, आज कोर्ट में क्या होने वाला है?
देखिए, मैं आपको बता दूं कि आज बेहद अहम सुनवाई ज्ञानवापी विवाद से जुड़े केस को लेकर है। इसमें वजूखाने के का जो एरिया है उसके सर्वेक्षण यानी एएसआई से सर्वे कराए जाने की मांग की गई है। दरअसल वाराणसी के जिला जज ने इस अर्जी को खारिज कर दिया था और उसी अर्जी को पुनर्विचार याचिका में यहाँ पर चुनौती दी गई है। करीब 10 बजे माना जा रहा है कि जस्टिस मनीष कुमार निगम की बेंच में, सिंगल बेंच में इस मामले की सुनवाई होगी और इसमें इसी मांग को किया गया है कि वजूखाने का भी सर्वे कराया जाए ताकि जो सत्य है, जो वहां पर स्ट्रक्चर है, उसके बारे में सही सही जानकारी मिले। हालांकि हाईकोर्ट के आदेश से पहले ही वजूखाने को छोड़कर अन्य स्थलों का सर्वे कराया जा चुका है और उस सर्वे की रिपोर्ट भी वाराणसी जिला जज की कोर्ट में रखी जा चुकी है और आज वो रिपोर्ट सार्वजनिक भी वाराणसी जिला कोर्ट में होगी। तो आज दो अलग अलग मामलों की सुनवाई है। एक तो वाराणसी जिला कोर्ट में वाराणसी के ज्ञानवापी विवाद से जो एएसआई हुआ था उसकी रिपोर्ट सार्वजनिक होगी कि नहीं होगी, और दूसरा कि जो संरक्षित क्षेत्र है जहां पर शिवलिंग पाया गया था कथित, उस एरिया का सर्वेक्षण एएसआई से कराया जाएगा कि नहीं कराया जाएगा, इस मामले की सुनवाई इलाहाबाद हाईकोर्ट में होगी। जी।
ठीक है सर्वेश, बहुत शुक्रिया आपका जानकारी के लिए। तो ये दूसरा बड़ा मामला जिस पर सुनवाई होनी है, हिंदू पक्ष की याचिका को वाराणसी जिला कोर्ट ने तो खारिज कर दिया, अब उसे हाई कोर्ट में चुनौती दी गई है जिस पर आज सुनवाई होनी है।